नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे अब सुबह के नाश्ते को किस तरह से हेल्दी बनाना चाहिए। मतलब कि हमें सुबह सुबह नाश्ते में ऐसी क्या क्या चीज़ें खानी चाहिए अपने ब्रेकफास्ट में कि वो आपके लिए बहुत ही हेल्दी हो। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। मेरा ये आप वीडियो एंड तक देखिएगा, अगर पसंद आए तो ही लाइक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, नंबर एक पे आता है ओट्स। ओट्स एक बहुत ही हेल्दी अनाज है। इसमें fibre, vitamin E, fatty acid और कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसमें मौजूद डाइटरी फाइबर गुड कोलेस्ट्रॉल को बिना नुकसान पहुंचाए जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है उसके स्तर को कम करते हैं। तो ये आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ब्रेकफास्ट के लिए। इसके बाद बात आती है चिया सीड्स। इसके भी बहुत से फ़ायदे हैं, जैसे कि आपका जो पेट का डाइजेशन कई बार ख़राब होता है उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, वेट लॉस करने में, और जिन लोगों को गठिए की प्रॉब्लम है, हार्ट की प्रॉब्लम है, और ये जो चिया सीड्स है आपके शरीर की थकान को भी दूर करता है। तो चिया सीड्स ब्रेकफास्ट में ज़रूर लीजिएगा। इसके बाद बात आती है ऑरेंजेस की। ऑरेंजेस बहुत ही अच्छा फ्रूट है, तो ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट रखता है, मजबूत बनाता है। साथ ही ये साथ ही ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर एक ऐसा फ्रूट है जो आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में रखता है और इसी के साथ आर्थराइटिस में भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसके बाद बात आती है कर्ड यानी कि दही। दोस्तों ये जो कर्ड है ये बहुत ही हेल्थी है आपके लिए, तो आप नाश्ते में कर्ड ज़रूर खाएं क्योंकि इसके साथ खा, इसको खाने से आपका हार्ट हेल्थी रहेगा, वेट लॉस कम करने में मदद करता है और वजाइनल इन्फेक्शन को रोकता है, साथ ही साथ आपके इम्यूनिटी को बूस्ट भी रखता है और इसी के साथ ये आपके दांत के लिए और आपकी हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छा है। तो ब्रेकफास्ट में दही का सेवन ज़रूर करें। अब बात आती है पपीता। पपीता बहुत ही अच्छा फ्रूट है, ये आप खाली पेट ज़रूर खाएं, आपके पेट के डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा है। और इसी के साथ बनाना, तो बनाना भी बहुत ही अच्छा फ्रूट है, ये आपके हार्ट के लिए और आपके पेट के डाइजेशन के लिए। I hope दोस्तों कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो आज आज ही से आप जल्दी से ये सभी चीज़ें नोट कर लीजिए और आपने अपने ब्रेकफास्ट को हेल्दी बनाने के लिए इन सभी चीज़ों का सेवन ज़रूर करना है। Thanks for watching friends.